नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं आपके साथ नुपुर सक्सेना। चलिए रुक करते हैं इस वक्त की कुछ अहम खबरों का। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज पुरुलिया के जंगल महल में चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर निशाना साधा और कहा कि आप लोगों को गंभीर बीमारी आने पर कोलकाता जाना पड़ता है। हमने तय किया है कि जंगल महल में हम नया एम्स बनाकर आदिवासी और कुर्मी भाइयों को स्वास्थ्य की आधुनिक सुविधाएं देंगे। जनसभा को संबोधित करते हुए शाह ने पीने के पानी का भी मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि पुरुलिया जिले में आपको पीने का पानी घर में नल से मिलता है क्या? ममता दीदी आप लोगों को फ्लोराइड युक्त पानी पिलाती है। एक बार दीदी को यहाँ से निकाल दो, दस हजार करोड़ रुपए के खर्च से शुद्ध पानी की व्यवस्था बीजेपी सरकार करेगी। उन्होंने आगे कहा, यहाँ पहले वामपंथियों ने उद्योग स्थापित नहीं होने दिए, उसके बाद दीदी ने यहाँ से उद्योगों को भगाने का काम किया। TMC हो या वामपंथी, ये रोजगार नहीं दे सकते। रोजगार चाहिए तो यहाँ एनडीए की सरकार बनाइए। कृषि कानूनों की वापसी की मांग पर अड़े किसानों ने ऐलान किया है कि 26 मार्च यानी कल भारत बंद किया जाएगा। संयुक्त किसान मोर्चा ने ऐलान किया है कि किसान आंदोलन के 120 दिन पूरे होने पर इस बंदी का आयोजन किया जा रहा है। किसान संगठनों की ओर से किए गए इस ऐलान को कांग्रेस, लेफ्ट समेत कई विपक्षी दलों ने अपना समर्थन दिया है। किसान मोर्चा ने यह ऐलान किया है कि होलिका दहन के दिन नए कृषि कानूनों की प्रतियां जलाएंगे। किसानों की ओर से कल के इस बंदी में कुछ चीजों को बंदी से राहत भी दी गई है। किसान नेताओं के अनुसार कल की बंदी में किसी कंपनी या फैक्ट्री को बंद नहीं करवाया जाएगा। मोर्चा के मुताबिक petrol pump, medical store, general store जैसी जरूरत की चीजें खुली रहेगी। तो कल किसानों ने भारत बंद का ऐलान किया है। किसानों का कहना है कि होलिका के दिन वो कृषि कानून की प्रतियां भी जलाएंगे। तो लगातार किसानों का आंदोलन जारी है। किसान अभी भी तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग पर अड़े हुए हैं और अब वो अपनी मांग बनाने के लिए एक बार फिर से भारत बंद का ऐलान किया है उन्होंने। कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते 1 और 2 अप्रैल को हाई कोर्ट बंद रहेगा। हाई कोर्ट प्रयागराज और लखनऊ बेंच दोनों बंद रहेंगे। चीफ जस्टिस के आदेश पर रजिस्ट्रार जनरल ने ये जानकारी दी है कि 1 और 2 अप्रैल को मुकदमों की ई फाइलिंग भी नहीं होगी। आपको बता दें कि इससे पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में मास्क लगाने के नियम का अनुपालन नहीं किए जाने पर नाखुशी जाहिर की है।
कोर्ट ने निर्देश दिया कि एक जिम्मेदार पुलिस अधिकारी इस अदालत को सूचित करे कि 1 मार्च 2021 को पारित आदेश में दिए गए निर्देश को लागू करने के लिए कदम क्यों नहीं उठाए जा रहे हैं। एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने 1 मार्च 2021 को निर्देश दिया था कि शत प्रतिशत लोग मास्क लगाएं। तो 1 और 2 अप्रैल को हाईकोर्ट बंद रहने वाला है। लखनऊ और प्रयागराज बेंच दोनों ही बंद रहेंगी।